मुदि को सवाल करेंगे कि बारत में हमारे लोगों को तू पीटता है और यहाँ पर आकर सारी जुटी बाते बताने आता है मोधी को वनंगा करने का काम हम विश्वे में जाकर करेंगे ये काम हम लोगों को करना होगा बाद का लोग कंद्र पुड़ी तरह से इश्प्रॉई हो चुmayın खतम हो चुका है भारत Susi इस diffiday no officials उसरी दूसरा ईड़ मिनिस्ट्रेट्ट्र हो जहां पर हमारे आयस ओफिसर बेश्ठते हैं तीसरा पेर है भारत का मीडिया और चौता पेर है भारत का संसद इन चारों पेरों पर बीजेपी आरे सेज हवी हो चुकी है संसद में तो पूरी तरह से वो लोग मैजरिटी में है मैजरिटी का मतलब आप लोगों को ये फैसिजम लाने का अधिकार नहीं है मेजरिटी का मतलब आप लोगों को माइनेटी इसके उपर रिलिज्यूस माइनेटी इसके उपर अन्य अत्यचार करने का ऑथोरिटी नहीं है पूरा संसद RSS ने काबिच कर लिया है शपत गहन के दिन जहे श्री राम के नारे संसद में लगाए जा रहे थे यह अभी भारत का संसद नहीं धर्म संसद हो गया है दूसरा पिलर भारत की न्याय वेवस्ता सुप्रीम कोट हाई कोट हाई कोट के जजेस टॉप मोस जजेस सुप्रीम कोट के हाई जजेस सुप्रीम कोट के कंपाउंड में आए और सारे प्रेस वालों को बुलाया और प्रे जस्टिस गोगोई क्या कहते है पता है भारत का लोक तंत्र खत्रे में है उसको बचाओ देखो पाकिस्तान का सबसे छोटा कोट डिस्ट्रिक कोट उसने मुसर्णफ को शिक्षा दी भारत पाकिस्तान का डिस्ट्रिक कोट पाकिस्तान का प्रेशिडेंट को दंडित कर सकता है लेकिन भारत का सुप्रीम कोट कुछ नहीं कर रहा है याने सुप्रीम कोट के हाथ से पूरी तरह से ताकत इन लोगों ने खतम कर दिया और मीडिया, मीडिया तो हमारा पहले भी नहीं था और आज भी नहीं है Zee News हो, आज तक हो, कोई भी चानल लगाओ सिर्फ मोधी और अमिच्छा, मोधी और अमिच्छा हमारी कही पर भी मीडिया में खबर नहीं है मीडिया का पूरा पैर RSS BJP ने काबिज कर लिया है और IS, हमारे officers, हमारे बच्चे दिल्ली में भारत के कोने कोने से दिल्ली में जा रहे हैं पाच-बाच साल UPSC की पढ़ाई करते हैं और तब जाकर IS बन रहे हैं अभी भारत सरकार ने UPSC से परिक्षाओं से IS बनाना छोड़ दिया है अभी डायरेक्ट इंटर्व्यू से शर्मा तिवारी त्रिपाठी IS बनाए जा रहे हैं अभी डायरेक्ट इंटर्व्यू से बनाना चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और ताज अपडेट पाने के लिए बैल आइकन को दबाना ना भूलें